नाउ स्टूडेंट्स <clears throat> देखिए, ये बच्चे ने क्वेश्चन पूछा हुआ है ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन ठीक है? तो ये जो क्वेश्चन इन्होंने बच्चों ने पूछा one plus cos theta plus sine theta upon one plus cos theta minus sine theta to one plus cos upon sine one plus sine upon cos ठीक है? और इसी तरीके से कुछ दूसरा, ठीक है? बच्चों देखिए, ऐसे क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप इंटरनेट पे सर्च कर रहे होंगे तो उन्होंने ऊपर नीचे यानी कि न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में किसी <laughs> फ़ंक्शन से मल्टीप्लाई किया होगा और आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, ठीक है? मैं आपको बताता हूँ ऐसे क्वेश्चंस को हम कैसे करते हैं। बहुत आसान तरीका है। जो बच्चे हमारे लाइव ऑनलाइन क्लासेस में हैं उनको तो मैं बोलूँगा कि आपके पास तो सब कुछ है, जाके प्रॉपर क्लास करिए। मैं आपको एक बात बताता हूँ, पता है ये क्वेश्चन इंस्पायर है कहाँ से? ये देखिए एनसीईआरटी में मैंने आपको ये जो पढ़ाया हुआ है एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व, न्यू एनसीईआरटी में एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व है एंड ओल्ड एनसीईआरटी में एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन है, ठीक। तो यहाँ जो मैंने तरीका आपको बताया हुआ है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके, जो मैंने तरीका आपको बताया हुआ है उससे क्वेश्चन आराम से हो जाएगा। अब मैंने क्या बताया वो तो अभी मैं यहाँ फिर से बताऊंगा, ठीक है। एक तो ये वाला क्वेश्चन मतलब एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व न्यू बुक में, और क्वेश्चन नंबर फोर्थ का जो फिफ्थ पार्ट है, है ना, यहाँ से इंस्पायर है, ठीक। अब सुनो क्या करेंगे ऐसे क्वेश्चंस में, आइए मैं आपको बताता हूँ जल्दी से। बच्चों देखिए <clears throat> ऐसे क्वेश्चंस में सबसे पहले आपको कुछ बातें ध्यान रखनी चाहिए, पता है क्या? सुनो ध्यान से। आपको बच्चों आइडेंटिटी पता है क्या? Sec square theta is equals to one plus tan square theta, ये सभी बच्चों को पता होगा, है ना। तो यहां से tan स्क्वायर को लेफ्ट में लेके आओ तो क्या हो जाएगा, sec square theta minus tan square theta is equals to one. अब ध्यान दें, a square minus b square का फॉर्मूला लगेगा यहाँ, a square by sec square minus tan square, तो a square minus b square, a plus b into a minus b, ठीक। तो ए, ए की जगह sec theta plus b, b की जगह tan थीटा, ठीक। देख रहे हो, a square minus b square, a plus b into a minus b is equals to one, ठीक। अब सुनो, समझ लो बात को भाई, a plus b into a minus b, a square minus b square ही तो होता है, ठीक। अब देखो जरा, ये बीच में ऐसे मल्टीप्लाई है, तो यहां पर जो भी लिखा है मैंने, यहां से मैं दो वैल्यूज निकालता हूं आपके सामने, कौन कौन सी, sec theta plus tan theta. तो अगर आप sec theta plus tan theta निकालने की कोशिश करेंगे तो क्या आएगा आपका answer, sec theta plus tan theta क्या हो जाएगा, is equals to one upon sec theta minus tan theta. एक तो ये चीज आपको हमेशा ध्यान रखनी कि सेक प्लस टेन क्या होता है, one upon sec minus tan. और यहीं से, इसी से अगर आप सेक माइनस टेन निकालते तो इसको आप यहां रखते और ये मल्टीप्लाई में उधर जाके डिवाइड हो जाता है, यानी कि आपका क्या आ जाता, sec theta minus tan theta is equals to One upon sec theta plus tan theta, ठीक। तो ये दो बातें, दो तीन बातें आपको याद रखनी चाहिए, पूरा प्रोसेस आपको याद होना चाहिए, ठीक। Sec square equals to one plus tan square, tan square को इधर लाओगे तो a square minus b square, तो sec plus tan into sec minus tan is equals to one. और <clears throat> क्या होगा, यानी कि वन की जगह आप क्या लिख सकते हो, sec plus tan into sec minus tan. और सुनो, सेक प्लस टेन थीटा की जगह आप one upon sec minus tan theta लिख सकते हो और सेक माइनस टेन थीटा की जगह आप one upon sec plus tan लिख सकते हो, ठीक। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब सुनो ध्यान से, एक बात मैं आपको और बताना चाहता हूँ, ध्यान से सुनिएगा बच्चों। ये जो राइट हैंड साइड में आपको लेके आना है one plus sine upon cos, है ना, इसका क्या मतलब है, क्या आपको इसका मतलब पता है? One plus sine theta upon cos theta. तो इसका मतलब सुनिए, आप इसको टू पार्ट्स में स्प्लिट कर सकते हो, ठीक। कैसे, मैं दिखाता हूं। देखो, वन के नीचे भी कॉस को भेजोगे, वन अपॉन कॉस थीटा, और प्लस लगा के साइन के नीचे भी कॉस को भेजोगे, यानी कि sine theta upon cos theta, ठीक। तो one upon cos plus sine upon cos कर सकते हो, यस सर बिल्कुल कर सकते हो। तो देख लो, क्योंकि कॉस और कॉस का एलसीएम लोगे वापस इतना ही आ जाएगा, नीचे कॉस और ऊपर वन प्लस साइन, ठीक। तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, इसको हम बोलते हैं हमने दो पार्ट्स में स्प्लिट कर दिया, टू पार्ट में स्प्लिट कर दिया, one upon cos plus sine upon cos, ठीक। अब देखो यहां से क्या हो जाएगा, वन अपॉन कॉस क्या होता है, सेक थीटा, पता है ना, one upon cos sec theta होता है, साइन अपॉन कॉस क्या होता है, टेन थीटा, ये आपको पता होगा। तो कहने का ये मतलब है, कहने का ये मतलब है, कहने का ये मतलब है कि बच्चों ये कोई नया क्वेश्चन नहीं है, ये हमको एक तरीके से क्या प्रूफ करने के लिए बोल रहा है, sec theta plus tan theta. मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर तुमने इसका लेफ्ट हैंड साइड लेके चल रहे हो, तुम इसका लेफ्ट हैंड साइड लेके चलो, किसी भी तरीके से तुम सेक प्लस टेन लेके आ जा रहे हो, तो तुम जब सेक प्लस टेन ले आओगे तो सेक को लिखना वन अपॉन कॉस, टेन को लिखना साइन अपॉन कॉस, उसके बाद कॉस और कॉस का एलसीएम कॉस, वापस तुम यहां पहुंच जाओगे तो तुम्हारा ये प्रूफ हो जाएगा। कहने का मतलब ये है कि लेफ्ट हैंड साइड लेके चलो और सेक प्लस टेन लेके आओ। इसीलिए मैंने बोला ये एनसीईआरटी से इंस्पायर्ड है, क्योंकि एनसीईआरटी में देख लीजिए जब मैंने आपको पढ़ाया था, यहाँ पे देखिए आके ये देखिए, और नहीं भी जिसने पढ़ाया तो आप देख लो ना, ये वाला क्वेश्चन है। अब इसमें देखो साइन कॉस और प्लस वन आ रहा है, साइन कॉस मतलब साइन आ जाए कॉस आ जाए प्लस वन माइनस वन ऐसा कुछ आ जाए, तो आपको हमेशा ऐसा कुछ प्रूफ करने के लिए बोलेगा one upon sec minus tan. या तो अभी अभी मैंने बताया है, अभी अभी मैंने बताया है, अभी अभी मैंने बताया है, यहाँ पे देखो जरा क्या कि one upon sec minus tan किसके इक्वल होता है, सेक प्लस टेन के इक्वल होता है, है ना। तो कहने का मतलब है इसी क्वेश्चन को वो ऐसे कह सकता था equal to sec plus tan, समझ लो sec plus tan, sec plus tan, क्योंकि sec plus tan one upon sec minus tan के इक्वल होता है। अब जैसा यहां पढ़ाया था वैसा आपके सवालों में मैं करके दिखा दूंगा। आइए मैं दिखाता हूं।
मैं बार बार कह रहा हूँ, जिन बच्चों ने एडमिशन लिया, न्यू स्टूडेंट्स हैं, प्लीज़ क्लास कर लीजिए मेरी। उसमें स्पीड इंक्रीज करने का भी ऑप्शन होता है ऐप पे, वहाँ पे करिए जाके, है ना। स्पीड इंक्रीज करके देख लो, बट देख लो। चलो अब देखो बच्चों, मैं लेफ्ट हैंड साइड लेके चलता हूँ क्वेश्चन नंबर 26 का, है ना। सॉल्यूशन नंबर 26 मैंने लिया यहाँ left hand side is equals to क्या है बताओ, वन प्लस कॉस थीटा, ठीक, plus sine theta divided by one plus cos, one plus cos theta minus sine theta. और अभी अभी मैंने आपको पीछे दिखाया है कि ये चीज़ किसके इक्वल आ जाएगी, सेक प्लस टेन के इक्वल आ जाएगी, है ना। अभी अभी मैंने आपको पीछे दिखाया है, देखिए सेक प्लस टेन के इक्वल आ जाएगा ये, है ना। तो आपको ये क्वेश्चन कौन सा है, सेक प्लस टेन वाला है, ये मतलब सेक और टेन वाला है या कॉसेक और कॉट वाला है, वो देखना है। और उसके हिसाब से आपको न्यूमरेटर में या तो साइन से डिवाइड लगाना है या तो कॉस से। मैं यहाँ कॉस से लगा रहा हूँ, क्यों अभी आपको समझ में आएगा, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। हमने क्या किया, ये इसका न्यूमरेटर है तो न्यूमरेटर में मैंने कॉस से डिवाइड लगाया, कॉस थीटा से, और ये इसका डिनोमिनेटर है और डिनोमिनेटर में भी मैंने कॉस थीटा से डिवाइड लगाया, ठीक है भाई। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कॉस और कॉस से लगा दो डिवाइड। ऐसा क्यों किया अभी पता चलेगा। अब इसको आप तीन पार्ट्स में स्प्लिट कर लो, one upon cos plus plus यहाँ है और फिर कॉस अपॉन कॉस और प्लस साइन अपॉन कॉस, ये हो गया न्यूमरेटर में। अब डिनोमिनेटर में देखिए, <clears throat> one upon cos plus cos upon cos, ठीक, minus sine upon cos, minus sine upon cos, ठीक, ये हो गया, ठीक है ना। अब क्या हो जाएगा, थोड़ा सा मैं यहाँ सॉल्व कर रहा हूँ, देखिएगा। वन अपॉन कॉस कितना हो जाएगा, सुन लो, कुछ लोग नहीं समझ पा रहे कैसे किया है, तो भाई कॉस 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 का एलसीएम लोगे, नीचे कॉस ऊपर one plus cos plus sine, ऐसा ही आ जाएगा, और नीचे भी ऐसा ही आ जाएगा। तो हमने क्या किया है, one plus cos plus sine whole divided by cos है, तो उसको हम तीन पार्ट्स में स्प्लिट कर सकते हैं, यानी कि कॉस वन के नीचे भी जाएगा, कॉस कॉस के नीचे भी जाएगा, कॉस साइन के नीचे भी जाएगा, ऐसे, ठीक। वन अपॉन कॉस कितना होता है, सेक, तो ये हो गया सेक थीटा, कॉस थीटा से कॉस थीटा कटेगा वन, तो प्लस का वन, ठीक। उसके बाद प्लस का sine theta upon cos theta कितना होता है, टेन थीटा, ठीक, और divided by one upon cos कितना होता है, सेक थीटा, तो ये हो गया आपका सेक थीटा, और प्लस कॉस से कॉस कटेगा तो वन, यानी कि प्लस का वन, और साइन अपॉन कॉस कितना होता है, साइन अपॉन कॉस टेन, तो ये माइनस का टेन, माइनस का साइन अपॉन कॉस टेन, ठीक है, ये इतना हमारा हो गया। फिर मैंने क्लास में क्या पढ़ाया है, फिर मैंने आपको क्लास में पढ़ाया बच्चों क्या कि न्यूम डिनोमिनेटर को ऐसा ही रहने दो और न्यूमरेटर में सेक और टेन को पास पास ले आओ, सेक और टेन को पास पास ले आओ, ठीक, सेक और टेन को पास पास ले आओ, तो ले आओ भाई पास पास, तो क्या हो जाएगा सेक प्लस टेन और प्लस का वन बचा, डिवाइडेड बाय नीचे जो बचा है वो ऐसे ही रहने दो, नीचे क्या बचा है sec theta plus one minus tan theta. अब ध्यान देना जरा, ध्यान दोगे क्या आप, ध्यान से सुनिए। अगर मैं सेक प्लस टेन को एक ब्रैकेट में कर लूँ, वन को भी एक ब्रैकेट में कर लूँ और यहाँ एक करली ब्रेसेस लगा दूँ तो आपको कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक। अब इसको मैं फर्दर सॉल्व करूँगा, तो मैं इसको नेक्स्ट पेज पे लेके चलता हूँ, ठीक। क्या आया मेरा, sec theta plus tan theta plus one, ठीक, और डिनोमिनेटर में <clears throat> ध्यान देना बच्चों, sec plus one minus tan, ठीक, तो sec theta plus one minus tan. अब ध्यान देना जरा बच्चों, वन को आप क्या लिख सकते हो, अभी अभी मैंने आपको बताया था पीछे, अगर आपको याद हो, हम्म, भूल गए हो क्या, देखो मैंने आपको बताया था वन की जगह आप क्या लिख सकते हो, sec square minus tan square, सही है। तो बच्चों हम लोग क्या करेंगे, ध्यान दें students, sec square theta minus tan square theta लिखेंगे किसकी जगह, वन की जगह, ठीक। तो यहाँ से आपके पास क्या हो जाएगा, देखिए ये sec theta plus tan theta ऐसे ही रहेगा, यानी कि सेक थीटा और प्लस टेन थीटा आपके पास ऐसे ही रहा, और प्लस वन की जगह आप क्या लिखोगे, sec square minus tan square, ठीक, और डिवाइडेड बाय नीचे क्या आ जाएगा, sec theta plus one minus tan theta, ठीक, और यहाँ से क्या आएगा, ध्यान दें, sec theta plus tan theta और प्लस, अब देखो A square minus B square क्या होता है, ए प्लस बी और इंटू ए माइनस बी, देखा, A square minus B square, A plus B into A minus B divided by, <clears throat> ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में जो कुछ है उसको एज इट इज लिख दो, यानी कि सेक थीटा ऐसे ही मैंने क्लास में आपको पढ़ाया, हर क्वेश्चन ऐसे ही होता है, चाहे वो सेक, चाहे वो सेक और टेन वाला हो, चाहे वो कॉसेक और कॉट वाला हो, ठीक। अब सुनो क्या करेंगे, अब देखो जरा, अब कुछ कॉमन लेंगे, कहाँ से, ये मैं आपको दिखाता हूँ। देखो बच्चों, इतने तो आप लोग समझदार हो क्या, sec theta plus tan theta में कुछ भी मल्टीप्लाई नहीं है तो आगे इंटू वन मान सकते हो आप ऐसे करके, है ना। तो ये पूरा फर्स्ट टर्म है आपका, और यहाँ से यहाँ तक लेके ये मल्टीप्लाई यहाँ sec theta plus tan theta into sec theta minus tan theta, ये सेकंड टर्म है। तो ये जो करली ब्रेसेस के अंदर लिखा हुआ है, है ना, ये फर्स्ट टर्म और ये सेकंड टर्म, बताओ क्या कॉमन आ रहा है, क्या कॉमन आ रहा है भाई? सेक प्लस टेन कॉमन आ रहा है, चेक करो ना। फर्स्ट टर्म में भी सेक प्लस टेन थीटा है ब्रैकेट में और सेकंड टर्म में भी सेक प्लस टेन थीटा है ब्रैकेट में, तो करली ब्रेसेस के बाहर कॉमन ले लीजिए। तो हमने क्या किया, सेक थीटा और प्लस टेन थीटा को हमने कॉमन ले लिया, तो करली ब्रेसेस में ध्यान दें, यहाँ से सेक प्लस टेन चला गया कॉमन, तो क्या बचेगा वन, और प्लस यहाँ सेक प्लस टेन चला गया तो क्या बचेगा, ब्रैकेट में sec theta minus tan theta बचेगा। ठीक, अब ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, ओके। Now denominator में क्या बचा, sec theta plus one minus tan theta. अब ध्यान दीजिएगा जरा, यहीं पे मैं इसको थोड़ा सा छोटा करके आगे सॉल्व करता हूं आपके लिए, ठीक है ना, देखिएगा जरा। Now students ध्यान दें, सेक प्लस टेन बाहर है इस तरीके से, तो ये हो गया क्या, sec theta plus tan theta. और ध्यान देना बच्चे ध्यान से, ये वन है ऐसे ही रहेगा, तो वन प्लस, देखो ये प्लस से ब्रैकेट ओपन करोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, प्लस का सेक थीटा और प्लस माइनस माइनस का टेन थीटा, यानी कि प्लस का सेक थीटा माइनस का टेन थीटा, ठीक, डिवाइडेड बाय नीचे जो लिखा है उसको भाई एज it is copy कर लो, है ना, डिनोमिनेटर में जो है उसको एज it is, ऐसे ही मैंने क्लास में आपको पढ़ाया और वैसे ही मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक। अब ध्यान से सुनो, अब क्या करोगे सुन लो, जो ये लिखा हुआ है वही तो ये लिखा हुआ है, नहीं पहचान पा रहे हो। वन पॉजिटिव है, वन पॉजिटिव है, सेक थीटा पॉजिटिव है, सेक थीटा पॉजिटिव है, टेन थीटा नेगेटिव है, टेन थीटा नेगेटिव है, तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। फिर भी जिन बच्चों को नहीं समझ में आ रहा है मैं आपको पूरा करके दिखा रहा हूँ, कलर में थोड़ा चेंज कर रहा हूँ, एडजस्ट करिएगा। देखिए यहाँ से sec theta plus tan theta, अब ध्यान देना बच्चे, इसको मैं रीअरेंज करके लिख दूं तो आपका कुछ नहीं जा रहा है, सेक पॉजिटिव है मैंने पहले लिख दिया और ये अब इसको मैं नॉर्मल ब्रैकेट में चेंज कर लूंगा। तो मैंने लिखा सेक थीटा पहले, फिर प्लस का वन लिखा, फिर माइनस का टेन लिखा। बच्चा बोलेगा सर ऐसा क्यों कर रहे हो, आपको फील करवाने के लिए ऐसा कर रहा हूं भाई, इसको रीअरेंज कर रहा हूं ताकि नीचे वाले से मैच हो जाए और आपको फील आ जाए। क्या फील आ जाए, नीचे क्या लिखा हुआ है, sec theta plus one minus tan theta, ठीक। अब देख लो जो न्यूमरेटर में लिखा है वही तो डिनोमिनेटर में लिखा है, ठीक। तो यहाँ हमने क्या किया, क्रॉस भाई this into this है, है ना। अब आप चेक कर लीजिए बच्चों, ये बताइए जो ये लिखा है वही तो ये लिखा है, कट जाएगा। फिर से देखो जो ये है वही तो ये है, ये इससे क्या होगा पूरा ऐसा कैंसिल हो जाएगा, ठीक। तो आप कहाँ पहुंच गए हो बताओ, आप पहुंच गए हो कहाँ, sec theta plus tan theta पे, इतना पहुंचे। अब सुनो क्या करना है, तो आप आ चुके हो कहाँ पर, सेक थीटा और प्लस टैन थीटा। अब सुनो, सेक को क्या लिखोगे, अभी पीछे पढ़ाया था आपको, यहाँ पे देख लीजिए, ये देखिए, सेक आ जाए तो सेक को वन अपॉन कॉस और टेन आ जाए तो टेन को साइन अपॉन कॉस, फिर one upon cos plus sine upon cos को ऐसा लिख देंगे, ठीक। तो सेक थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन कॉस थीटा, और प्लस टैन थीटा को हम क्या लिखेंगे बताइए, sine theta upon cos theta. और यहाँ से स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, कॉस और कॉस का एलसीएम कॉस आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है यार, नीचे दोनों सेम है तो ऐसे ही लिख दो, ऊपर वाले को ऐड या सब्ट्रैक्ट कर दो, बीच में प्लस है तो ऐड करेंगे, यानी कि वन प्लस कॉस थीटा। लो भाई, लेफ्ट हैंड साइड लेके चले थे और राइट हैंड साइड आ गया, खुश, ठीक, लेफ्ट हैंड साइड लेके चले थे और राइट हैंड साइड आ गया, ठीक। अब तुम्हारी <laughs> नॉलेज के लिए चलो मैं यहीं पे बता ही देता हूँ, जब बता रहा हूँ तो एग्जाम में पता है क्या सवाल आ सकता है, यहाँ जब तुम पहुँच जाओगे तो या तो तुम्हें यही सवाल क्या पूछेगा, सेक प्लस टेन के इक्वल प्रूफ कर दो, सुन लो ध्यान से, यही सवाल तुम्हें क्या बोलेगा सेम कि सेक प्लस टेन के इक्वल प्रूफ कर दो, और यही सवाल बोल सकता है कि one upon sec minus tan के इक्वल प्रूफ कर दो। हाँ ये देखो, ठीक। तो तब हम क्या करते, तब हम यहाँ साइड में ऐसे दिखा देते क्या कि सेक स्क्वायर थीटा माइनस जो अभी पढ़ाया था tan square theta is equal to one होता है, फिर हम यहाँ से ऐसे दिखाते sec theta plus tan theta, है ना, साइड में ऐसे दिखा देते into sec theta plus into sec theta minus tan theta is equals to one, है ना, A square minus B square दिखा देते हैं ऐसे करके, A square minus B square equals to one, तो A plus B into A minus B is equals to one, है ना, A square minus B square, A plus B into A minus B. फिर हम यहाँ सेक प्लस टेन की वैल्यू निकाल लेते हैं, बस कुछ नहीं है, ऐसे sec theta plus tan theta is equals to one upon sec theta minus tan theta, सही है। इतना ऐसे साइड में दिखा देते हैं और यहाँ डायरेक्ट रिजल्ट लिख देते हैं कि सेक प्लस टेन बराबर कितना होता है, वन अपॉन सेक माइनस टेन। एक और तरीका है, क्या है, ध्यान सुनो, तरीके बहुत सारे हैं यार, सब क्लास में मैंने बताया, प्लीज़ पढ़ लें जाके, प्लीज़ <laughs> जो न्यू स्टूडेंट्स हैं, आप तो लाइव सेशन में हो, ठीक है, इसीलिए तो पेड बैच होता है, है ना, एक तरीके से क्लास चलिए, यहाँ तो फिर भी मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूँ, ध्यान सुनो। तो सेक प्लस टेन को आप ऐसे करते, देखो कैसे करते, ऐसे सेक प्लस टेन थीटा, है ना, तो आप क्या करते पता है इसको, आप इसके नीचे वन मान लेते पहले ऐसे, और इसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में आप किससे मल्टीप्लाई कर देते, sec theta minus tan theta से न्यूमरेटर में करते मल्टीप्लाई, और sec theta minus tan theta से डिनोमिनेटर में करते, ऊपर क्या हो जाता, A plus B into A minus B, A square minus B square हो जाता, और नीचे क्या हो जाता, वन इंटू दिस, तो इतना ही आ जाता sec theta minus tan theta, और ऊपर क्या हो जाता बताओ, sec square minus tan square one, और one upon sec theta minus tan theta. तो बस मैं इतना कह रहा हूं कि अगर तुम यहां पहुंच गए सेक प्लस टेन और तुम्हें ये लेके आना है तो ये वाला रास्ता अपनाओगे ऐसे, तो ये आ जाएगा। तो ये एक अलग बात पढ़ा दी मैंने अभी के लिए, जो उसने बोला था वो मैंने तुम्हारा प्रूफ करवा दिया, ठीक। यहाँ पे एक गलती हुई है, वन प्लस साइन हो जाएगा, है ना, ठीक, कर दिया। अब मैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आपका कराने जा रहा हूँ, ठीक, प्लीज़ ज़रूर क्लास कर लें, क्लास करना अपने आप में एक अलग बात है, ठीक। अब देखो जरा, अब इसी स्टाइल से ना मैं तुम्हारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन कर दूंगा, ठीक, इसी स्टाइल से। इसमें भी वही कहानी है, क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है, या तो तुम्हें क्या बोलेगा sec theta plus tan theta के इक्वल प्रूफ करो, और यही हो जाएगा तुम्हारा one upon sec theta minus tan theta के इक्वल, ठीक। तो सेम इसी तरीके से इसको भी हैंडल करेंगे। अच्छा अब एक बात और बताना चाहता हूँ, ध्यान सुनो, जब मैंने सवाल लिया था तो बच्चे बोलेंगे कॉस और कॉस से ही क्यों डिवाइड किया न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में, साइन से कर देते, तो साइन से इसलिए नहीं किया, सब क्लास में पढ़ाया, ध्यान से सुनो। अगर तुम साइन से कर देते ना भाई, ऐसे साइन से न्यूमरेटर में और साइन से डिनोमिनेटर में, तो फिर प्रॉब्लम हो जाती। कैसे, वन अपॉन साइन क्या हो जाता, cosec plus cos upon sine हो जाता कॉट थीटा, और प्लस साइन अपॉन साइन कट जाता तो वन आ जाता, और नीचे वन अपॉन साइन हो जाता कॉसेक और प्लस कॉस अपॉन साइन हो जाता कॉट और minus sine upon sine one. अब ध्यान सुनो, सवाल आपका ऐसे हो जाता, मतलब ऐसे का मतलब ये सवाल आपका कॉसेक और कॉट में चला जाता, सवाल आपका कॉसेक और कॉट वाला बन जाता एनसीईआरटी का, एनसीईआरटी का, एनसीईआरटी का एग्जाम, एनसीईआरटी का फोर्थ का फिफ्थ पार्ट में जब कॉसेक प्लस कॉट था, तो आप अपने हिसाब से न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में साइन से भी डिवाइड लगा के देख लो, कॉस से भी देख लो, लाना क्या, अगर सेक और टेन वाला क्वेश्चन है तो उस हिसाब से करो, और कॉसेक प्लस कॉट कुछ लेके आना है तो उस हिसाब से करो। अभी हमें यहाँ पर क्या करना था, अभी समझ गए हो गया, अभी हमें यहाँ पर जब हमने देखा तो हमें तो सेक प्लस टेन वाला क्वेश्चन लगा, तो इसलिए हमने कॉस से किया ताकि मेरे को क्या मिल जाए, सेक और टेन मिल जाए डिवाइड करने के बाद, समझे, वन अपॉन कॉस सेक मिल जाए और साइन अपॉन कॉस टेन, तो इसलिए मैंने साइन से नहीं किया, समझ गए। अब यहाँ पे देखते हैं ट्वेंटी सेवन्थ में क्या करना पड़ेगा, आओ देखो, अब खुद दिमाग लगा लो, बताओ साइन <clears throat> खुद दिमाग लगा लो, क्वेश्चन तो वही है तुम्हारा सेक प्लस टेन वाला, यानी कि सेक और टेन वाला क्वेश्चन है, तो या तो साइन से डिवाइड करोगे या तो कॉस से करोगे। देखते हैं <clears throat> अगर तुम साइन से करोगे, ठीक, तो देखो कॉस अपॉन साइन क्या हो जाएगा, कॉस अपॉन साइन क्या होता है, अरे भाई चेक कर लो ना, कॉस के नीचे साइन जाएगा तो कॉस अपॉन साइन क्या आ जाएगा, कॉट, तो कॉट वाला क्वेश्चन तो है नहीं, यानी कि साइन से ना करके कॉस से करेंगे। सुनो, तो हमने क्या किया, हमने इसका लेफ्ट हैंड साइड लिया, अब मैं ये वाला सॉल्यूशन कर रहा हूँ सेवनटीन, ट्वेंटी सेवन वाला है ना, लेफ्ट हैंड साइड क्या है बताओ, साइन थीटा और प्लस वन और माइनस कॉस थीटा है ना, थोड़ी जगह मैं छोड़ देता हूँ, नीचे क्या है, Cos theta minus one plus sine theta. अब ध्यान दो, अब ध्यान दो, ये न्यूमरेटर है और ये डिनोमिनेटर है। अब मैं कलर चेंज कर रहा हूं, ध्यान दे बच्चे, कॉस से न्यूमरेटर में और कॉस थीटा से डिनोमिनेटर में डिवाइड कर दीजिए, ठीक। तो यहां से आपने क्या किया, कॉस थीटा से न्यूमरेटर में और कॉस थीटा से डिनोमिनेटर में डिवाइड कर दिया, न्यूमरेटर में भी कॉस थीटा से और डिनोमिनेटर में भी कॉस थीटा से डिवाइड करके थ्री थ्री पार्ट्स में स्प्लिट कर लेंगे। Sine upon cos तो sine theta upon cos theta, फिर plus one upon cos theta plus one upon cos theta minus cos theta upon cos theta, ठीक, divided by, divided by cos upon cos theta, cos theta upon cos theta minus one upon cos theta plus sine upon cos theta plus sine theta upon cos theta. Check कर लो, कुछ नहीं करना है यार, कॉस इसके नीचे भी जाएगा, इसके नीचे भी, इसके नीचे भी, और प्लस माइनस के साइन वैसे ही रहेंगे, ठीक। अब देखिए साइन अपॉन कॉस क्या होता है आपका, tan theta plus one upon cos क्या होता है, सेक थीटा, और माइनस कॉस से कॉस कटेगा तो वन आ जाएगा, ठीक, डिवाइडेड बाय कॉस से कॉस कटेगा तो वन आ जाएगा, ठीक, माइनस वन अपॉन कॉस होता है सेक थीटा, ठीक, और plus sine theta upon cos theta होता है टेन थीटा, ठीक है ना। अब ध्यान दें बच्चे, बिल्कुल आराम से इसको ब्रैकेट में ले लो, टेन और सेक इस बार अपने ही आप पास पास आ गए, वन को ब्रैकेट में ले लो, अब यहाँ माइनस है तो ठीक है कोई बात नहीं, रहने दो, और यहाँ एक करली ब्रेसेस लगा लो ऐसे, ठीक। अब क्या करोगे वो मैं आपको नेक्स्ट पेज पे दिखाता हूँ। तो हम लोग कहाँ पहुँच गए, ध्यान से सुनिएगा, बुरा मत मानिएगा, इधर देखिए जरा, सुनिए, इतना तो आपको पता होगा, tan theta plus sec theta लिखो या sec theta plus tan theta लिखो, बात सेम है, सुना भाई, टेन प्लस सेक लिखो या सेक प्लस टेन लिखो, बात सेम है, ठीक। तो हम क्या कर रहे हैं, इसको टेन प्लस सेक को सेक प्लस टेन लिख लेंगे, ठीक। तो इसको हमने लिखा क्या, sec theta plus tan theta, ठीक, minus one divided by, denominator को मत छेड़ो, डिनोमिनेटर में जो है ऐसे ही रहने दो, डिनोमिनेटर क्या है, one minus sec plus tan, ठीक, डिनोमिनेटर को मत छेड़ो, one minus sec theta plus tan theta, ठीक। नाउ अब ध्यान दें students, sec theta plus tan theta तो ऐसे ही रहेगा, ठीक, और सुनो माइनस वन की जगह ब्रैकेट में ये वन की जगह क्या लिखोगे, sec square minus tan square, sec square theta minus tan square theta, ठीक, डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर को कभी मत छेड़ो, डिनोमिनेटर ऐसे ही रहेगा, यानी कि one minus sec theta plus tan theta, और इसके बाद ध्यान दें स्टूडेंट्स, यहाँ पर सेक प्लस टेन के आगे कुछ नहीं तो वन से मल्टीप्लाई सोचेंगे ऐसा। अब यहाँ से यहाँ तक फर्स्ट टर्म और यहाँ से यहाँ तक ये सेकंड टर्म बन जाएगा, समझ गए होगे आप तो। ए स्क्वायर माइनस, चलो मैं लिख के दिखा देता हूँ, ये क्या है आपका, ये है one into Sec theta plus tan theta और minus a square minus b square क्या हो जाएगा? A plus b into a minus b यानी कि sec theta plus tan theta into sec theta minus tan theta sec theta minus tan theta ठीक? नाउ अब देखिए डिनोमिनेटर में कितना आ जाएगा? One minus sec theta plus tan theta now students अब ध्यान दें थोड़ा येलो कलर से। यहाँ से यहाँ तक फ़र्स्ट टर्म ठीक? और यहाँ से यहाँ तक सेकंड टर्म बताओ क्या कॉमन आ रहा है? सेक प्लस टेन कॉमन आ जाएगा। ठीक? तो आपने क्या किया इस बार? Sec theta plus tan theta को कॉमन लिया तो करली ब्रेसेस में ये पूरा फ़र्स्ट टर्म है तो यहाँ वन बचेगा। माइनस ये चला गया तो यहाँ क्या बचेगा? Sec theta minus tan theta ठीक? और डिवाइडेड बाय नीचे क्या आएगा बताइए? नीचे ऐसे ही आएगा, जो था वही रहेगा, वन माइनस सेक थीटा और प्लस टेन थीटा। ठीक, अब थोड़ा सा और देखिएगा बच्चों, ध्यान से। Sec theta plus tan theta और यहाँ मल्टीप्लाई है, ठीक, ऐसे ही रहेगा। तो सेक थीटा और प्लस टेन थीटा आपका ऐसे ही रहा इनटू इन द ब्रैकेट. ध्यान दें बच्चे, वन तो आपका ऐसे ही है और इस बार माइनस से साइन, माइनस से ब्रैकेट ओपन करोगे साइन चेंज, माइनस से करोगे तो माइनस सेक और प्लस टेन, तो माइनस का सेक थीटा और प्लस का टेन थीटा, ठीक, डिवाइडेड बाय, अब नीचे देखिए one minus sec plus tan है ना, वन माइनस सेक थीटा और प्लस टेन थीटा। अब ध्यान दें बच्चे और ध्यान से ध्यान दें, देखिए one minus sec plus tan और वन माइनस सेक प्लस टेन, ये पूरा इससे कैंसिल हो जाएगा और क्या बचेगा, सेक प्लस टेन, सही है, पहुँच गए वहीं पर। बताओ क्या बच रहा है, अब तो आप कर सकते हो sec theta plus tan theta, ठीक। तो जो आपको रिजल्ट लाना था उसके हिसाब से क्या करोगे आप, सेक को आप क्या लिखोगे, वन अपॉन कॉस, और टेन को क्या लिखोगे आप बताओ, साइन अपॉन कॉस, ठीक। कॉस और कॉस का एलसीएम कॉस, मतलब ये दोनों सेम रहेंगे तो ऐसे ही लिख दो और ऊपर वाले को ऐड कर दो, बस खत्म। लो ये आ गया आपका राइट हैंड साइड। और सुनो, इसी क्वेश्चन में आपको केवल ये भी पूछ सकता था क्या कि सेक प्लस टेन के इक्वल प्रूफ करो, यहाँ स्टॉप कर जाते। अगर आपको बोलता one upon sec minus tan के इक्वल प्रूफ करो तब क्या करते, तो कहानी वही चेंज हो जाती क्या, इसको कॉपी करते पहले, sec theta plus tan theta, ध्यान सुनो, इसके नीचे वन मानते और इसको इसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में सेक माइनस टेन से मल्टीप्लाई कर देते, सेक माइनस टेन से न्यूमरेटर में और sec theta minus tan theta से डिनोमिनेटर में कर देते, तो क्या ये रास्ता एक अलग है, है ना, मतलब दूसरा क्वेश्चन बन गया यहाँ से। तो सेक प्लस टेन Sec plus tan into sec minus tan, A plus B into A minus B, ऊपर हो जाता क्या, A square minus B square, है ना, और डिवाइडेड बाय नीचे वन से इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो इतना ही आ जाएगा, यानी कि sec theta minus tan theta. अब sec square minus tan square one होता है तो one upon sec theta minus tan theta, ऐसा भी सवाल बना सकते थे। मैंने आपको सारी पॉसिबिलिटीज़ बता दी, फिर से बता रहा हूँ, जो ऑनलाइन हमारे पेड बैचेस में बच्चे हैं, बच्चे क्लास ज़रूर कर लीजिए, लंबे लंबे डिस्कशन इस पे हुए हैं, है ना। और आप देखोगे ना, आपको हमेशा इसी कॉन्सेप्ट में फंसाएगा। ये तो मैंने पढ़ाते टाइम ही बता दिया कि क्वेश्चन आएगा बोर्ड एग्जामिनेशन में तो यहीं से आएगा भाई, है ना। कहाँ से, ये देखो फोर्थ के फिफ्थ पार्ट में, अब इसका डिस्कशन क्लास में हुआ है ना, इसके बेसिस पे बहुत सारा डिस्कशन हमने किया है। और एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व के कॉन्सेप्ट से <laughs> जैसे मैंने कराया भाई वैसे करोगे कोई सवाल नहीं गलत होगा, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है ना। अभी तो सेक और टेन वाला डिस्कस किया, कॉसेक कॉट वाला भी होता है, ठीक।